अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के बाद प्रभु श्री राम की चरण पादुका लेकर प्रकट हो गए साक्षात भरत। जब प्रभु श्री राम वनवास के लिए रवाना हुए थे, तब भरत ने उनके चरण पादुका को राज सिंहासन पर रखकर शासन चलाया था। और जब प्रभु श्री राम चौदह वर्षों का वनवास को पूरा करके पुनः अयोध्या लौटे थे, तब इसी चरण पादुका को धारण करके कई हजार सालों तक अयोध्या पर राज किया। और अब जब एक बार पुनः कलयुग में श्री राम अयोध्या आने वाले थे, राम राज्य लाने वाले थे, तो उनके भाई भरत आखिर कैसे पीछे रह सकते थे? आखिर अयोध्या में कैसे प्रकट हुई दिव्य चरण पादुका? सच्चाई जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक सच्चे राम भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखें। अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के एक दिन बाद राम मंदिर के द्वार खुलते ही पाँच लाख से अधिक श्रद्धालु वहां एकत्र हुए। सुबह कुछ मौकों पर भीड़ ने बैरिकेड तोड़ दिए थे, जिससे भगदड़ जैसी स्थिति पैदा हो गई। लेकिन हर बार परिसर में और उसके आसपास तैनात आठ हजार मजबूत पुलिस दल ने भीड़ को नियंत्रित किया। प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले पंद्रह लाख से अधिक भक्त अयोध्या पहुंच गए थे और धर्मशाला में रह रहे थे। कुछ लोगों ने खुले आसमान के नीचे भी रात बिताई। उनका लक्ष्य था रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद पहली सुबह मंदिर के द्वार खुलते ही मंदिर में प्रवेश करना। तेईस जनवरी को राम मंदिर के दरवाजे आम श्रद्धालुओं के लिए खुलते ही लोगों के इस भीड़ में एक ऐसा शख्स भी था जिसने अपने माथे पर दिव्य चरण पादुकाएं उठा रखी थी। वह भीड़ में निरंतर मंदिर के अंदर जाने का प्रयास कर रहा था। कई लोगों ने उसे देखा, तब उसका कहना था कि वह चरण पादुकाएं प्रभु श्री राम को भेंट करने आया है, क्योंकि यह उनकी ही चरण पादुकाएं हैं। कार्तिक नाम के एक भक्त का कहना था कि वह शख्स जिसने चरण पादुकाएं अपने सिर पर उठाई हुई थी, वह हमारे साथ कई घंटों तक दर्शन के लिए इंतजार में खड़े रहे। उस दिन तकरीबन पाँच लाख श्रद्धालु अयोध्या राम मंदिर में दर्शन करने के लिए पहुंचे थे और तकरीबन चार पाँच घंटे तक वह शख्स उस दिव्य चरण पादुकाओं को अपने सिर पर धारण किए था। उनका एक ही कहना था कि ये चरण पादुकाएं प्रभु श्री राम के लिए लाए हैं और उन्हें सौंप कर ही अपना कर्तव्य पूरा करेंगे। जब तकरीबन चार पाँच घंटे इंतजार करने के बाद हमें रामलला के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त हुआ, उस समय वे भी मेरे साथ थे। उन्होंने वह चरण पादुकाएं प्रभु श्री राम के गर्भगृह के सामने रख दी। जब मैंने उनसे उनका नाम पूछना चाहा, तब उन्होंने कहा कि मैं यहाँ से चौदह किलोमीटर दूर भरतकुंड से आया हूँ और अचानक अंतर्ध्यान हो गए। ये चमत्कार अपनी आंखों के सामने देखकर कार्तिक के भी होश उड़ गए। उन्होंने रामलला का दर्शन किए और तुरंत ही भरतकुंड के लिए रवाना हुआ, जो कि वहां से चौदह किलोमीटर दूर स्थित था। आगे वीडियो में आपको बताएंगे वह दुर्लभ इंसान आखिर कौन था और भरतकुंड पर पुनः कैसे कार्तिक की उनके साथ मुलाकात हुई। लेकिन उससे पहले हम भरतकुंड के अस्तित्व को अच्छे से जान लेते हैं। पवित्र नगरी अयोध्या में एक तरफ भव्य मंदिर बन रहा है तो दूसरी तरफ राजा राम के अनुज भरत की तपोस्थली नंदीग्राम के भरत कुंड की भी चर्चा तेज है। त्रेता युग में जब भगवान श्री राम का राज्याभिषेक हुआ था तो इसी भरत कुंड से तीर्थ का जल डाला गया था और इसी स्थान पर तप करते हुए भरत ने प्रभु श्री राम का इंतजार किया था। भरत ने चौदह साल अपने भाई राम की प्रतीक्षा में तपस्या की थी। माना जाता है भरत ने यह सोचकर कि जब उनके राम वनवास में है और जमीन पर चलेंगे और वहीं सोएंगे तो भरत कैसे अपने बड़े भाई के जैसा जीवन व्यतीत कर सकते हैं, ये सोचकर उन्होंने एक गुफा बनाई जो जमीन से लगभग आठ सीढ़ी नीचे है। यहीं उन्होंने चौदह साल तप किया। जब श्री राम चौदह वर्ष के लिए वनवास के लिए चले गए तब भरत उनको मनाने गए। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम पिता के वचन में बंधे थे, लौटना स्वीकार नहीं किया, लेकिन भरत के अनुरोध पर उन्होंने अपनी चरण पादुका उनको सौंप दी। नंदीग्राम में भरत श्री राम की खड़ाऊ को प्रतीक के तौर पर लेकर अयोध्या का राजपाट चलाने लगे। चौदह वर्ष वनवास खत्म कर राम जब अयोध्या वापस लौटे तो यहीं पर भरत से मिले मिले तो भरत ने पुनः चरण पादुका राम को लौटा दी। अब जब पुनः प्रभु श्री राम अयोध्या लौट चुके हैं तो हो सकता है कि भरत पुनः उन्हें चरण पादुका लौटाने अयोध्या आए। जब कार्तिक भरतकुंड पर पहुंचे तो भरत कुंड प्रभु श्री राम के आने की खुशी में पूरी तरह से सजा हुआ था। तभी कार्तिक जी को रहस्यमय तरीके से वही व्यक्ति भरतकुंड में स्नान करता हुआ दिखाई दिया जो चरण पादुका लिए अयोध्या राम मंदिर में मौजूद था। इसके बाद कार्तिक ने उनसे पूछा कि आप अयोध्या में रहस्यमय तरीके से कहाँ गायब हो गए थे और आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तो उस दिव्य व्यक्ति ने कहा कि हमारे पूर्वज कई सालों से इसी भरतकुंड के आसपास ही निवास करते हैं और प्रभु श्री राम के भाई भरत को अपना इष्ट मानते हैं। एक दिन रात्रि के समय स्वयं भरत हमारे सपने में आए और उन्होंने हमसे कहा कि भरतकुंड के गुफा के अंदर एक दिव्य चरण पादुका रखी हुई है, उसे ले जाकर अयोध्या में नवनिर्मित राम मंदिर के अंदर रखना होगा। वहां प्रभु श्री राम अपना राज सिंहासन संभालेंगे। जब हमारी आंखें खुली तो स्वप्न अनुसार अपने राजा के आदेश मानते हुए हम उस चरण पादुका को अपने सिर पर रखकर अयोध्या धाम के लिए रवाना हुए। और जब राम मंदिर आम श्रद्धालुओं के लिए खुल गया तब हमने वह दिव्य चरण पादुकाएं प्रभु श्री राम को समर्पित कर दी। अयोध्या में दिन प्रतिदिन ऐसे कई दिव्य चमत्कार लगातार हो रहे हैं। हाल ही में 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में भव्य राम मंदिर में भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई। इसके अगले ही दिन लाखों लोग अपने आराध्य राम के दर्शन के लिए अयोध्या पहुंचे। इसी दौरान एक बंदर भी गर्भगृह में प्रवेश कर गया। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने ट्विटर पर इसके बारे में जानकारी साझा करते हुए कहा कि वहां तैनात सुरक्षा कर्मियों का कहना है कि यह हमारे लिए ऐसा है मानो स्वयं हनुमान जी रामलला का दर्शन करने आए हैं। यह घटना तेईस जनवरी को शाम करीब पाँच पचास की है। उस समय तक करीब तीन लाख भक्त रामलला का दर्शन कर चुके थे और करीब दो लाख तक बाहर कतार में थे। पहले दिन पाँच लाख से अधिक भक्तों ने राम मंदिर में दर्शन किया। ट्रस्ट की ओर से किए गए पोस्ट में बताया गया है, एक बंदर दक्षिणी द्वार से गुड़ मंडप से होते हुए गर्भगृह में प्रवेश करके उत्सव मूर्ति के पास पहुंचा। बाहर तैनात सुरक्षा कर्मियों ने उसे देखा। वे बंदर की ओर ये सोचकर भागे कि कहीं वह उत्सव मूर्ति को जमीन पर ना गिरा दे, परंतु जैसे ही पुलिसकर्मी बंदर की ओर दौड़े, वैसे ही बंदर शांत भाव से भागते हुए उत्तरी द्वार की ओर गया। द्वार बंद होने के कारण पूर्व दिशा की ओर बढ़ा और दर्शनार्थियों के बीच में से होता हुआ बिना किसी को कष्ट पहुंचाए पूर्वी द्वार से बाहर निकल गया। वैसे अयोध्या में वानर की इस तरह उपस्थिति की यह कोई पहली घटना नहीं है। राम जन्मभूमि मुक्ति आंदोलन के दौरान कई प्रमुख मुद्दों पर इसी तरह वानर की उपस्थिति देखी गई है। प्रतिमा निर्माण करने वाले कर्नाटक के मशहूर मूर्तिकार अरुण योगीराज ने भी ऐसी बात कही जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। उन्होंने कहा है कि नवनिर्मित राम मंदिर के गर्भगृह में जो मूर्ति लगाई गई है वह उन्होंने नहीं बनाई। दरअसल वे बात को अलग तरीके से कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि गर्भगृह के बाहर तक मूर्ति की छवि अलग थी, लेकिन जैसे ही मूर्ति को गर्भगृह में प्रवेश कराया गया उनकी आभा ही बदल गई। इसे मैंने भी महसूस किया। मैंने गर्भगृह में अपने साथ मौजूद लोगों को इस संबंध में कहा, यह दैवीय चमत्कार है या कुछ और हो, लेकिन मूर्ति में बदलाव हो गया था। एक टीवी चैनल को दिए गए इंटरव्यू में अरुण योगीराज ने कहा कि मेरे पूर्वजों की 300 सालों की तपस्या का यह परिणाम है। मुझे ईश्वर ने इसी कार्य के लिए धरती पर भेजा है। मैं इस जन्म में भगवान श्री राम की मूर्ति बनाया हुआ हूँ। अरुण योगीराज ने एक बड़ा रोचक चमत्कार भी सुनाया। उन्होंने कहा कि हम जब मूर्ति का निर्माण कर रहे थे तो हर दिन शाम पाँच से छः बजे के बीच एक बंदर वहां आते थे। वह आते, मूर्ति का काम देखते और चले जाते। कर्मशाला में इस प्रकार बंदरों के आने से हम लोगों को परेशानी होने लगी। हमारा ध्यान भटक जाता था। हमने ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय के समक्ष इस बात को रखा। उन्होंने कर्मशाला में घेरा लगवा दिया, वहां दरवाजे लगवा दिए। उस दिन शाम को जब बंदर आए और उन्होंने पूरा इलाका बंद पाया तो दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। हमने दरवाजा खोलकर देखा तो एक बंदर वहां पाया। अरुण योगी राज ने कहा कि जब हमने दरवाजा खोला तो वह अंदर आए, मूर्ति का निर्माण देखे और चले गए। फिर हमने दरवाजा बंद नहीं किया। ऐसे कई चमत्कार अयोध्या में नित्य प्रतिदिन हो रहे हैं। आज जो भव्य राम मंदिर का निर्माण हुआ है वह कई हजारों कार्य सेवकों के बलिदान का प्रतीक है। नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप अयोध्या कब जा रहे हैं और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें। रो, रोजाना ऐसी सत्य घटनाओं को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। अभी के लिए बस इतना ही। तो आप सबसे मिलते हैं अगले वीडियो में। हर हर Mahadev.